वैसे तो घेवर Rajasthan की famous मिठाई है, पर सावन के आते ही भारत के लगभग सभी शहरों में सभी दुकानों पर इसकी भरमार हो जाती है। लेकिन घर में घेवर बनाना थोड़ा मुश्किल होता है। कई लोगों को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ता है, जैसे कि तले में बर्तन से लग जाता है या फिर परफेक्ट जाली नहीं बन पाती या बिना मोल्ड के बनाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो ऐसा आज कुछ नहीं होने वाला, आपका घेवर एकदम परफेक्ट बनेगा, परफेक्ट जाली का बनेगा। तो इसके लिए आपको वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा और बिना स्किप किए हुए देखना पड़ेगा। हेलो, मैं सुनीता सिंह, स्वागत है आपका Payas Kitchen में। तो घेवर बनाने से पहले बना लेते हैं हम Rabri. Rabri बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है वन एंड हाफ फुल फैट वाला Milk. हमेशा फुल फैट वाला ही Milk लेना चाहिए, इससे Rabri का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो इसे मैंने एक भारी तली की कढ़ाई में उबलने के लिए रख दिया है। जैसे ही दूध में उबाल आया तो हमने गैस की फ्लेम को स्लो कर दिया है ताकि ये धीरे धीरे उबलता रहे और इसके ऊपर एक मोटी सी मलाई जमती रहे। जैसे ही मलाई जमेगी हम किसी स्पैचुला या करछली की सहायता से उस मलाई को कढ़ाई के किनारे पे चिपकाते जाएंगे। इससे क्या होगा, हमारी Rabri एकदम लच्छेदार बनेगी। अगर हम मलाई हटाकर किनारों पर नहीं लगाएंगे तो ये Rabri ना बनकर मावा बन जाएगा। तो हमें यहाँ Rabri बनानी है, इसलिए हमें ये स्टेप करना ज़रूरी है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि दूध पकते पकते आधा रह गया है और जितनी भी मलाई है वो इस तरह से मैंने हटा हटा कर सारी किनारों पे लगा दी है। अब यहाँ पे हमारी जो Rabri है ऑलमोस्ट तैयार हो चुकी है, बहुत कम बची है, काफ़ी गाढ़ी हो गई है। लगभग ये 300 ग्राम के आसपास बची होगी, 300 साढ़े तीन सौ ग्राम। अभी मैं चला कर दिखाती हूँ। तो ये देखने में आपको कुछ पतली दिखाई दे रही होगी, लेकिन जब ये ठंडी होगी तब ये काफ़ी गाढ़ी हो जाएगी। मैंने यहाँ पर ऐड कर दिए हैं 3 बड़े चम्मच Sugar के, क्योंकि Rabri ज़्यादा मीठी नहीं बनाई जाती है। अब मैं इसे ट्रांसफ़र कर लेती हूँ एक बाउल में और इसे ठंडा होने के लिए रख देती हूँ। अभी देखने में Rabri हमारी थोड़ी सी पतली दिख रही है, लेकिन जैसे ही ये ठंडी होगी और इसे हम फ्रीज़ में रख देंगे काफ़ी गाढ़ी हो जाएगी। हमारा एक स्टेप कंप्लीट हो चुका है। अब दूसरे स्टेप की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है आधा Cup देसी घी। देसी घी को मैंने मेल्ट कर लिया है। मेल्ट करना बहुत ज़रूरी है, हमें मेल्ट घी लेना है। अब इस घी में हम ऐड करेंगे 3 क्यूब आइस की। तो अब इसको हम मिक्सी में डालकर बहुत अच्छी तरह से चलाएंगे जब तक कि हमारा घी और जो आइस क्यूब हैं वो आपस में मिलकर एक क्रीम की तरह ना बन जाएं। वैसे तो स्टेप ये हम हाथ से भी कर सकते हैं, किसी चौड़े मुंह के बर्तन में घी और आइस को लेकर एक साथ मिला लेते हैं, लेकिन यहाँ पे काम ज़्यादा आसान हो जाएगा इसलिए मैंने इसको मिक्सी में किया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप कि जो हमारा आइस था और घी था वो एकदम से जम गया है। अब इस मिक्सचर में मुझे कुछ बूंदें पानी की दिखाई दे रही हैं, तो मैं उस पानी की बूंदों को बिल्कुल अलग कर लूँगी। बिल्कुल पानी नहीं रहना चाहिए इसमें, और अगर कोई आइस का टुकड़ा है तो आप वो भी निकाल दीजिए।
तो अगर ऐसा रह जाता है तो हमारा जो पेस्ट होगा वो अच्छा नहीं बनेगा। अब मैंने लिया है यहाँ पर एक कप मैदा। तो इस मैदा को हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे। तो मैंने थोड़ा सा इसमें दो चम्मच मैदा डाल दिया है। अब इसको थोड़ी देर के लिए हम फिर मिक्स करेंगे। तो इसी तरह से हम बारी बारी से जब थोड़ी थोड़ी देर चलाकर दो दो चम्मच इसमें मैदा ऐड करेंगे और इसको चला लेंगे। सारी मैदा हमें एक साथ नहीं डालनी है, बस इसी बात का ध्यान रखना है। और ना ही इसका पेस्ट जैसा बनना चाहिए। हमें यहाँ पे पेस्ट नहीं बनाना है, इसको एक दरदरा सा रखना है, यानी कि जो इसमें क्रम्बल क्रम्बल से दिखाई देते रहें। अगर पेस्ट बन जाता है तो फिर क्या होगा ना, जब हम पानी डालकर इसको चलाएंगे तो घी सेपरेट हो जाएगा और घी सेपरेट नहीं होना चाहिए। अगर घी सेपरेट हो गया तो फिर जो इसका हमने बैटर बना रहे हैं ये ये अच्छा नहीं बनेगा और हमारा जो घेवर में जाली है वो भी बढ़िया नहीं आएगी। अब यहाँ पर हमने बची हुई मैदा को भी इसमें ऐड कर दिया है और इसमें ऐड करने के बाद इसको थोड़ी देर हम और मिक्स करेंगे। तो मिक्स करने पर हम देखते हैं कि जो इसका टेक्सचर है वो कैसा रहता है। तो देखिए यहाँ पर ये इस तरह सा इसका क्रम्बली टेक्सचर बन गया है। अब जो थोड़ी सी एक चम्मच बची हुई मैदा थी वो भी हमने इसमें डाल दी है। अब साथ में इसमें डालेंगे एक बड़ी चम्मच भरकर मैदा, ओ सॉरी बेसन। बेसन डालना बहुत ज़रूरी है। तो अब इसको अब फिर एक बार चला लेते हैं। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि अभी ये मिक्स होने से रह गया है। बेसन अलग है और मैदा अलग है। अभी इसे हम थोड़ी देर और मिक्स करेंगे ताकि सारी चीज़ एक साथ मिक्स हो जाए। बेसन, घी और जो हमने आइस डाला था, तो यहाँ पर देखिए थोड़ा सा जो टेक्सचर है वो क्रम्बली हुआ है इसका। अब हमें इसमें डालना है पानी। तो पानी भी हम नाप के डालेंगे। तो जिस कप से मैंने मैदा लिया था उसी कप से मैं यहाँ पर ऐड करूँगी तीन कप पानी। इससे बिल्कुल एकदम परफेक्ट जो इसका मिक्सचर है वो बनके तैयार होगा। अब इसे हम लगातार कम से कम एक या दो मिनट के लिए कंटिन्यू मिक्सी चलाएंगे ताकि जो इसका पेस्ट है ये बहुत अच्छी तरह से बन जाए। पेस्ट तो नहीं कहेंगे इसको, सलेरी कहेंगे एक तरह से। तो जो इसकी सलेरी है वो बहुत अच्छी तरह से बन जाए। अब मैंने यहाँ पर ऐड किया है एक बड़ा चम्मच नींबू का रस। तो इससे ज़्यादा ना डालें नींबू के रस को, बस एक चम्मच ही डालें। तो नींबू का रस डालने के बाद भी हमने इसको थोड़ी देर के लिए चलाया है। अब यहाँ पर हमारा ये जो लिक्विड है बिल्कुल बनकर तैयार है। घेवर बनाने के लिए सबसे मेन ट्रिक यही है कि हमें इस लिक्विड को बहुत ठंडा रखना है। जब हम इसमें पानी ऐड करेंगे तो वो भी एकदम एक्सट्रीम लेवल का ठंडा होना चाहिए ताकि हमारा ये जो लिक्विड है बहुत ठंडा बने। अगर हमें अभी घेवर नहीं बनाना है तो इसे उठाकर फ्रिज में रख देते हैं।
जब बनाएंगे तब इसको निकाल लेंगे। अब यहाँ देखिए, जब मैं घेवर बना रही हूँ तो मैंने क्या करा है, इसको दो जगह डिवाइड कर लिया है। एक तो मैंने इस जो कोल्ड ड्रिंक की बॉटल है इसमें भर के रख लिया है और दो चमचे मैंने जो लिक्विड है वो इसको कटोरे में रहने दिया है। तो मैं दोनों तरह से आपको डाल के बताऊंगी। और दूसरी ट्रिक यही है कि जब हम बैटर को जिस चीज़ में भी बना रहे हैं, चाहे भगोने में बनाएं, कढ़ाई में बनाएं, तो जब हम ऑयल गरम करें तो वो इतना गरम होना चाहिए कि दो तीन बूंदें डालने से भी वो ऊपर को जो उसके जो झाग बन रहे हैं या जो बबल्स बन रहे हैं वो ऊपर आए एकदम उठते, यानी कि हमें फुल गरम तेल चाहिए। अब आप इसको तेल में भी फ्राई कर सकते हैं और घी में भी बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर देसी घी लिया है, आप चाहें तो रिफाइंड का भी यूज़ कर सकते हैं। बस आप देख रहे हैं कि मैंने एक जो बड़ा चम्मच है मेरे पास उसे भर के लिया था बैटर, और मैंने इसको कम से कम छः से सात बार में इसको ख़त्म किया है। तो इसे बनाने की बस यही तरीका है, आप धीरे-धीरे कुछ-कुछ बूंदें उस लिक्विड की ऑयल में डालते रहिए और वो अपने आप एक झाग बनकर या फिर बबल्स बनके चारों तरफ लगता रहेगा। अब मेरा जो बैटर है भगोने वाला वो ख़त्म हो गया है, तो मैंने इसमें अब डालना शुरू कर दिया है बॉटल वाला। आप देख सकते हैं, आप इस तरह से बॉटल को उल्टा करें और थोड़ा सा दबा दें तो जो इसमें लिक्विड है वो उस छेद के अंदर गिरना चाहिए। छेद ये अपने आप बनता रहता है। अब यहाँ पर मेरा सारा जो घेवर था बनकर तैयार हो गया है, आप देख सकते हैं। तो मैंने इसे क्या करा है, किनारों से छुटाकर नीचे को प्रेस किया है। आप ये देखिए, मेरे पास मथनी है, मथनी की जो डंडी है पीछे वाली, मैंने उसे दबाकर घेवर को नीचे कर दिया है ताकि जो इसके ऊपर की लेयर है वो बहुत अच्छी तरह से सिक जाए, ऊपर मैदा कच्ची ना रहे। इसी तरह इसको दबा दबा कर सेकना है। आप भगोने की जगह यहाँ पर कढ़ाई भी ले सकते हैं और कढ़ाई में मोल्ड आते हैं इनको बनाने के, छल्ले जैसे आते हैं, आप उसको डालकर उसमें बना सकते हैं। लेकिन घरों में ये सारी चीज़ें नहीं होती हैं, तो मैंने इसीलिए एक छोटा जो छः इंची का भगोना था मैंने उसमें आपको ये बनाकर दिखाया है। इतने घोल में यहाँ चार घेवर बनकर तैयार हुए हैं। और देखिए, जब भी हम घेवर निकाल के रखें तो किसी चलनी में रखें ताकि धीरे-धीरे जो उसका एक्सेस ऑयल होता है वो निकल जाता है। यहाँ देखिए प्लेट में कितना सारा ऑयल इकट्ठा हो गया है। अब ये आप देख सकते हैं कि कितनी अच्छी जाली आई है घेवर में और कितना क्रंची बना है, ना जला है और ना ही कच्चा रहा है। तो आप इस तरह से घेवर एक बार ज़रूर बना कर देखें। अब बना लेते हैं Sugar Syrup. तो Sugar Syrup बनाने के लिए यहाँ मैंने ली है एक Cup चीनी और एक ही Cup पानी। दोनों को हम तब तक पकाएंगे जब तक कि इसमें एक तार ना आ जाता। देखिए यहाँ पे अब मैं दिखा रही हूँ आपको, अभी इसमें कोई तार नहीं बना है, सिर्फ चीनी मेल्ट हुई है। आप इस तरह से देख सकते हैं।
लेकिन यहाँ पे पाँच मिनट के बाद ये देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया है और ये थोड़ी सी चिपचिपी हो गई है। इस तरह से देखिए यहाँ पे एक तार बनने लगा है। बस इस, इसी स्टेज पे हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। चलिए अब सर्व कर लेते हैं हम घेवर को। सर्व करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और मेरा चैनल अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और साथ में कमेंट्स में ज़रूर लिखें कि आपको रेसिपी कैसी लगी है। अब घेवर के ऊपर हम डालेंगे Sugar Syrup. हमें जितना मीठा खाना है उसके अकॉर्डिंग हम Sugar Syrup डाल सकते हैं। अगर आपको क्रंची खाना है तो आप इसके ऊपर Sugar Syrup डालिए और खाइए क्रंची क्रंची। अगर आपको सॉफ्ट खाना है तो आप सिरप में इसको डुबो के भी खा सकते हैं, तब ये ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है। उसके ऊपर हम एक लेयर लगाएंगे Rabri की, जो हमने Rabri बनाकर तैयार रखी है। और आप इस समय देख सकते हैं Rabri का कितना अच्छा टेक्सचर आया है, क्योंकि जब मैंने बनाई थी तभी बहुत पतली लग रही थी, लेकिन जैसे ही मैंने इसको फ्रिज में रख दिया ठंडा होने के लिए तो ये काफ़ी गाढ़ी हो गई। और इसे डेकोरेट किया है मैंने गुलाब की पंखुड़ियों से। आप इसे चांदी के बरक से भी डेकोरेट कर सकते हैं। तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है, लग रहा है ना एकदम हलवाई स्टाइल ghevar। तो प्लीज़ आप भी अपने घर में इसे ज़रूर बनाइए और कमेंट्स बॉक्स में लिखिए कि आपका ghevar कैसा बना है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।